हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HSE study guide में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5S system के बारे में और उसके साथ साथ हम देखेंगे कि 6S system क्या होता है और फिर उसके बाद हम जानने वाले हैं कि ये जो 5S system है और 6S system है, इन दोनों में क्या डिफरेंस है। तो चलिए शुरू करते हैं। 5S system एक जापानीज सिस्टम है जिसकी वजह से जो भी इंडस्ट्री हो, जिसमें प्रोडक्टिविटी हो, क्वालिटी हो या फिर सेफ्टी हो, इन तीनों चीज़ों में इम्प्रूवमेंट करने के लिए ये जो 5S system है ये बहुत ही हेल्पफुल है। चलिए अब जानते हैं कि ये 5S system यानी कि होता क्या है। 5S system मतलब इसमें टोटल 5S होते हैं जिनका अलग-अलग मीनिंग होता है। तो चलिए अब शुरू से जानते हैं। तो सबसे पहला यस होता है, उसका स्टैंड फॉर होता है सॉर्ट। फिर उसके बाद सेकंड यस है, उसका स्टैंड फॉर होता है सेट इन ऑर्डर। फिर उसके बाद थर्ड जो यस है उसका स्टैंड फॉर होता है शाइन। फिर उसके बाद जो फोर एस है उसका स्टैंड फॉर होता है स्टैंडर्डाइज। और फिर उसके बाद जो 5S है उसका स्टैंड फॉर होता है सस्टेन। तो ये आपको ध्यान में रखने हैं। चलिए अब हम इसे डिटेल में जानते हैं कि इसका मीनिंग क्या होता है। तो सबसे पहला है सॉर्ट। इसमें आपको क्या करना है कि जो भी वर्क प्लेस पे आप काम करते हो उस वर्क प्लेस में सबसे पहले आपको जो भी सारी चीज़ें हैं उनको सेग्रीगेट करना है, यानी कि उसमें आपको ढूंढना है कि कौन सी अनवांटेड चीज़ें हैं या फिर कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसका आप इस्तेमाल नहीं कर रहे हो, उन सारी चीज़ों को आपको एलिमिनेट करना है। और जो चीज़ें अच्छी है जिसका आपको इस्तेमाल करना है उन सारी चीज़ों को आपको अच्छे से स्टोर करके रखना है। मतलब आपको जो चीज़ काम की है उसको रखना है, अच्छे से स्टोर करना है और जो चीज़ काम की नहीं है उन सभी को आपको एलिमिनेट करना है। फिर उसके बाद है सेट इन ऑर्डर। इसमें आपको क्या करना है कि जो भी आइटम्स को यानी कि जिन चीज़ों को आपने स्टोर करके रखा है उन सारी चीज़ों को डेली बेसिस पर आपको अच्छे से अरेंज करके रखना है जिसका आप डेली बेसिस पर इस्तेमाल करते हो। इससे क्या होगा कि जो सारी चीज़ें हैं उसको आप इजीली एसेस कर सकोगे और साथ ही में उसको जल्दी से स्टोर कर पाओगे। फिर उसके बाद है शाइन। इसमें आपको क्या करना है कि जो भी सारी चीज़ें हैं जो आपने अरेंज करके रखी है डेली बेसिस के ऊपर उसको आपको क्लीन करना है और आपको इंश्योर करना है कि वो सारी चीज़ें जो है वो अच्छे से फंक्शन कर रही है। फिर है उसके बाद स्टैंडर्डाइज। इसमें आपको क्या करना है कि इसके पहले हमने जो 3S देखे हैं जिसमें सॉर्ट हो गया, सेट इन ऑर्डर हो गया और शाइन हो गया, इन सभी का आपको डेली रूटीन बनाना है। तो ये जो रूटीन है ये आपको डेवलप करना है। फिर उसके बाद है सस्टेन। इसमें आपको क्या करना है कि इसके पहले जो भी स्टेप हमने देखे हैं जिसमें सॉर्ट हो गया, सेट इन ऑर्डर हो गया, शाइन हो गया, स्टैंडर्डाइज हो गया, इन सारे स्टेप को आपको डेली बेसिस पर फॉलो करना है और ऐसा आपको कल्चर वहाँ पर क्रिएट करना है। तो इस तरह से हमने ये टोटल 5 इयर्स देखे हैं।
चलिए अब जानते हैं कि 6S system क्या होती है। 6S system ये एक 5S system ही है, जिसमें हमने देखा था सबसे पहले सॉर्ट, फिर उसके बाद देखा था सेट इन ऑर्डर, थर्ड में देखा था शाइन, फोर्थ में देखा था स्टैंडर्डाइज और फिफ्थ में देखा था सस्टेन। लेकिन इसमें कुछ ऑर्गेनाइजेशन ने और एक एस ऐड किया है जिसका नाम है सेफ्टी। चलिए अब जानते हैं कि ये सेफ्टी का क्या मतलब होता है। इसमें आपको क्या करना है कि जो भी सारे एक्टिविटीज़ आप करते हो उन सभी एक्टिविटीज़ का आपको अवेयरनेस करना है, यानी कि उन एक्टिविटीज़ में होने वाले जो भी हज़ार्स है उन सारे हज़ार्स को आपको आइडेंटिफाई करना है और फिर उसको एलिमिनेट करना है, ताकि उसकी वजह से आप जीरो एक्सीडेंट जो आपका गोल है वो अचीव कर सको और साथ ही में जो वर्क प्लेस इन्वायरमेंट है उसको injury free work place environment बना सको। तो इस तरह इसको 5S plus S यानी कि safety equal to 6S system कहते हैं। चलिए अब जानते हैं कि 5S system और 6S system में क्या डिफरेंस है। तो 5S system जो है वो एक जापानीज सिस्टम है जिसमें टोटल 5S कुछ इस प्रकार होते हैं। फर्स्ट है सॉर्ट, सेकंड है सेट इन ऑर्डर, थर्ड है शाइन, फोर्थ है स्टैंडर्डाइज और फिफ्थ है सस्टेन। और 6S system में क्या होता है कि कुछ ऑर्गेनाइजेशन ने ये जो 5S system है, जो जापानीज सिस्टम है, इसमें और एक एस ऐड किया है जिसका नाम है सेफ्टी। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चल गया होगा कि 5S system क्या है, 6S system क्या है और इन दोनों में क्या डिफरेंस है। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।